बिहार के बहुचर्चित स्रीजन घोटाले की जाच को लेकर CBI की टीम एक बार फिर सक्रिये हो गई है मामले में बताया जा रहा है कि भागलपूर के स्रीजन घोटाले में फरार मुखे आरोपी अमीत एवं प्रिया कुमार के फ्लैट और अन्य जगहों पर CBI के द्वारा इस्तिहार चिपकाया गया जिसके तहट आरोपियों के दस संपत्यों के अधिगरहन को लेकर कारवाई सुरू कर दी गई है साथी सवावर के अंग बिहार अपार्टमेंट, कई फ्लैक, भागलपूर इंजिनरिंग कॉलेज के पास के भवन और कई खाली प्लॉट को भी सील कर कई जगहों पर इस्तिहार चिपकाया गया बताया जा रहा है कि स्रिजन घोटाले मामले को लेकर इससे पहले भी अंग बिहार अपार्टमेंट के कई कमरों को सील किया गया था जबकि इस घोटाले में अमीत एवं प्रिया की सनलिप्तता को देखते हुए CBI ने चार सीड भी पुर्में जारी कर दिया था वहीं इसके बाद अमीत और प्रिया के खिलाब गिरपतारी वारेंट जारी किया गया लेकिन दोनों आरोपी फरार चल रहे हैं और उनका अब तक कुछ भी पता नहीं चल पाया है वही CBI के टीम ने घोटाले की फाइलों को खांगालते हुए भागलपूर के सबोर ब्लॉक अंतरगत फतेपुर इस्तित अंग बियार अपाटमेंट के अलावा कई जगहों पर इस्तिहार चिपकाया बियार में मुख्यमंत्री नितीज कुमार ने महिलाओं को सशक्त करने के लिए पंचायती राज में 50% दी आरक्षन दिया है जिससे की महिला पंचायत परतिनीदी बन कर सशक्त हो सके इसके अलावा मुख्यमंत्री ने महिला को सशक्त करने के लिए कई योजनाएं भी चलाई जिसमें महिलाओं को आरक्षन दिया गिया लेकिन इन सबके बावजूत सबसे मातपूर्ण है जब सरकारी कारिक्रम में महिला मुख्या के स्थान पर मुख्या पती या मुख्या पुत्र या फिर मुख्या परतिनिधी नजर आए तो मुख्यमंत्री की योजना कैसे सफलोगी पंचैती राज विभाग ने महिला जन परतिनिधियों के लिए पत्र जारी कर कहा है कि किसी भी कारिक्रम में वे अपने परतिनिधी को नहीं भेजेंगे और किसी भी सरकारी बैठक और कारिकरम में मुख्या के अलाबा किसी भी परतिनीधी को बैठने नहीं दिया जाएगा और उसे किसी भी कारिकरम में सामिल नहीं किया जाएगा बापजूद इसके गुरुवार को एकचारी पंचायत में कहल लगाओंnousードに जहां मुख्या इंद्रादेवी के अस्थान पर मुख्या पुत्र परमोद कुमार मंडल नजराये। मुख्या पुत्र ने SDM को गाइड करना शुरू कर दिया। SDM भी जैसे जैसे मुख्या पुत्र कह रहे ते वईसे वईसे चलते नजराये। ऐसे में सवाल खड़ा हो रहा है कि महिला कितना अपने अधिकारों का प्रियोग कर रही है। जिलादीकरी सुब्रत कुमार सेन गुरुबार को योजनाओं का निरक्षन करने जगदीशपूर प्रखंड के सनहौली पंचायज पहुँचे। जहां डीम ने वाड संक्या साथ और तेरह में जनवितरन परनाली की दुकान, आंगनवाडी केंदर, उप स्वास्त केंदर, मंद्रेगा, ब्रिक्षार ओपन योजना समें तरडिया मद्द विद्याले का निरक्षन किया। वही निरक्षन के दौरान ग्रामिनों ने डीम को नलजल से पानी नहीं मिलने की, जानकारी देते हुए कहा कि जब भी इस सम्मंद में बात करने के लिए कवनिये अवियंता को फोन लगाया जाता है, तो मोबाइल रिंग होता है, लेकिन फोन रिसीव नहीं किया जाता है। इसके बाद ग्रामिनों की सिकायत पर संग्यान लेते हुए डीम ने जेई की संबीदा को रद्ध करने के लिए लोग स्वास्त अभियंतरन बिभाग को प्रस्ताव भेजने की बात कही, जबकि इस तरह की लापरवाही के लिए कारेपालत अभियंता और साहिक अभियंता से असपश्टिकरन मांगने का निर्देश डीम ने अधिकारियों को दिया, वहीं डीम भडोखर गाओं भी पहुँचे जहां ग्रामिनों ने कुलवा नदी पर बने पूल के समीब तूटे हुए तटवंद के बारे में ज्यानकारी ली, जिसके बाद डीम ने संबंदित अधिकारी अवलंब कराने का निर्देश दिया, इधर बढ़ोकर इस्तित मद्विद्याले के पास खर्रा नदी में चेक डेम बनाने के लिए मुख्या मर्गू और पियारस को निर्देश दिया गया है, इस दोरान ग्रामिन पवन कुमार तिवारी ने डीम को बढ़ोकर के उपस्वास्त केंदर में डॉक्टर और नर्स के नहीं आने की जानकारी देते हुए कहा कि इस इस्तिती में ग्रामिनों को काफी कठनाईयों का सामना करना पड़ता है, जबकि मद्विद्याले में जरजर भवन और पानी के समस्या की भी जानकारी ग्रामिनों ने डीम को द प्रस्ताव हम लोग विभाग को भेज देंगे उन पर करवाई हो और उनको जो है नौकरी से प्रकास्त किया जाए इसके अतिरिक्त लापरवाही बरतने के लिए कालपाला का भियनता और साहय का भियनता दोनों से अस्पश्टिकरन पूछा जाएगा इस विशन गर्वी में भी इस तरह की लापरवाही नलजल स्कीम में यो प्यजडी विभाग के अभियनता हों द्वारा बरती गई है तो उनसे अस्पश्टिकरन होगा और जो जेई है जूनियर इंजिनियर है उनको संविदा मुक्त करने के लिए प्रस्ताव हम लोग विभाग को में देंगे बिहार मदनिसेद उतपाद अधिनियम 2016-31 एक मामले में गुरुबार को नौगचिया में विशेश नयाधिस उतपाद सरत चंद स्रिवास्तम ने सुनवाई करते हुए अभ्युक्त हावेल मुर्मु को 10 वर्स और 1 लाख रुपे अर्थदंड की सजा सुनाई जबकि कोट ने दोसी द्वारा जुर्माने की रासी नहीं देने की स्तिती में 6 मा की अत्रिक्त सजा काटने का आदेश जारी किया है बताया जा रहा है कि 6 जून 2021 को रंगरा के तरब से आ रही होंडा सिटी कार से जीरो माइल और टोल प्लाजा के बीच उत्पाद विभाद की टीम ने पुलीस की मदद से सराब बरामत किया था जबकि कार से एक व्यक्ती हवेल मुर्मु को भी गिरपतार किया गया था वही कार की तलासी लेने पर जाच टीम को कार की डिक्की में रखे 18 काटून से 162 लीटर विदेशी सराब बरामत हुआ था वही इस मामले मुवी सुनवाई में सरकार के तरफ से विशेश लोक अभियोजक भूला कुमार मंडल और उनके सैयोगी अधिवक्ता राजेंदर कुमार रवी रण्यन कुमार के अलावा प्रभासनात सुमन ने भी बहस में भाग लेकर अपनी बात रखी जहां कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया नवगच्या 235-31 जो 6-6-2021 को पुलीस को खबर मिली कि एक ग्रे रंग का कार रंगरा इधर से आ रही है और घारी मत्रा में सराप का खेप लेकर के जा रहा है ट्रोल प्लाजा जीरो माल्याओ ट्रोल प्लाजा के बीच में गारी को रोकने का इसारा दिया लेकिन गारी का ड्राइबर भागना चाहा पुलीस के अस्पूर्ति के कारण वह पक्राया और उस कार में 162 लीटर से उपर विदेशी सराप बरमद हुआ और उस ड्राइबर का नम था हावेल मुर्वू जिसका विचारन आज मौननिया सरत्चन स्रीवास्तप एडिजे बारय उत्पाद कोड़ टू में विचारन हुआ और आज सजा तुनाई गई उसमें 30 एमें दोसी उनको पाया गया और उसे 10 साल की सजा और एक लाख रुपिया जूरबान नहीं द बार की तैयारी को लेकर अनुस्रवन समीती की बैठक आयोजीत की गई जिसकी अध्यक्षता प्रकंट प्रमुक दुरगा देयालने की इस दोरान बार से निपटने के लिए जनपरतिनीदियों ने बचाओ को लेकर सीयो के साथ बिस्तार पूर्भक चर्चा की बैठक में सभी मुखिया को पंचायत अनुस्रवन समीती की बैठक करने का निर्देश दिया जबकि सो समय बार प्रिटों को सरकारी लाब मिल सके इसके बाद बार प्रभावित इलाके के लाभुकों की सूची बनाकर जल से जल अंचल कारियाले में सुपुर्द करने की बात सीयो ने क रहा कि बाल से निपटने के लिए सारी तैयारियां की जा रही है जिसके अंतरगत नात नगर प्रखंड के बाल प्रभावित पंचायतों के पिडितों के लिए आधा दर्जन सरनस्थली भी बनाये जाएंगे उन्होंने कहा कि सभी सिविर में भोजन पानी, बिजली चिकित पसुचारा आदिमूल भूत्स विधायें उपलब्द रहेगी और बाल प्रभावित इलाके में सरकारी नौ की भी व्यवस्था रहेगी, मौके पर वीडियो अंतिमा कुमारी, बी ए ओ रजनी रमन रजब, बी सी ओ कुनाल रंजन, सी डी पी ओ मेरी लता किसकू, स्वास्त प्रवंदक अपर्णा, जीप सदस्य धनंजय मंडल और मिथुनियादव समेत कई राजनितिक दल के परतिनिधी भी मौजूद रहे। हैं, हम भी हैं, सरकारी संस्क्राइड लोग भी हैं, हमने मिल करके यह फैसला लिया, कि हम लोग आप परसपर सरीयोग से परिशानी को की दिविश्ची का को कम करें लिए। परिश्चायत अनुशमन समीति की बैठक कर लें, और बैठक करके जो भी उनके साथ जी आर की राशी का लिस्ट होता है, वो हमें समय से उपलब्द करा दें। अगर उन्हीं लगता है कि उनके पंचायत अंदर किसी रोड की मरमती या बांध की मरमती के वशकता है तो वो भी हमें समय से संसूचित करते हैं ताकि हम समंधित विभाग को पत्रचार करके वो करवा लें। और पिछले साल बार के दरान हमने देखा था कि नाव की समस्या आती है कुछ पंचायत है जिसमें बार नाव नहीं है नाव नाविक वहां के लोग मतलब नाव नहीं है तो दूसरे पंचायत से वहां नाव उपलब्द कराना पड़ता है उसमें समस्या आती है दूसरे शायद में वेवस्ता हो जाए नाव का नाविक का तो थोड़ा सा समस्य मतर समस्य का समाधान होगा तो आपके नस्दी की शहर पॉसी बिहार में एक मात्र फार्मेसी कॉलेज जिसमें आपको मिलेगी स्मार्ट क्लास, स्मार्ट लैब और लाइबरेजी जैसी अत्याधूनिक सुविधाएं अब आप भी डी फार्मा और बी फार्मा जैसे फार्मेसी कोर्स कर एक निश्चित सरकारी या गेर सरकारी संस्था में जौब पा सकते हैं साथ ही अपना खुद का मेडिकल स्टोर भी खोल सकते हैं इतना ही नहीं बिहार जार्खंड एवं केंदर सरकार द्वारा प्रदत छात्र विर्ती का लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं आईए अपने बच्चों को इंटर के बाद फार्मेसी कोर्स करवा कर स्वास्त के छेत्र में उनका सुर्निम भविश्य बनाईए भागलपूर डिडिसी प्रतिवारानी ने सनौला प्रखंड के मदारगन गाओं पहुँचकर मन्रेगा, जलनल योजना, जल जीवन हरियाली और जन्वित्रन परनाली समेत पंचायत में चल रही सरकारी योजनाओं का जय जालिया जन्वित्रन परनाली के सभी दुकानों की जाँच के दवरान मदारगन पंचायत के ग्रामिनों ने डिडिसी से जन्वित्रन परनाली के दुकांदार परमनंद सिंग के खिलाब सिकायत की ग्रामीनों ने काया कि डीलर गाउंवालों को समय पर अनाज नहीं देते हैं जबकि एक यूनिट पर आधा कीलो अनाज भी कम देते हैं वहीं ग्रामीनों दोरा 18 रुपे की दर से परते एक यूनिट पर पैसा लेने की सिकायत मिलने पर डीडीसी डीलर परमनंद के यां पहुंची और डीलर का स्टॉक पंजी और गोदाम की जाचकी जहां भारी अनिमित्ता मिलने पर डीडीसी ने डीलर का लाइसंस रद कर दिया इधर पंजायत के लोगों ने पानी की समस्या के बारे में डीडीसी को जानकारी देते हुए बताया कि पानी की सप्लाइ नहीं होने के कारण उन लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है महीं ग्रामीन की तमाम सिकायतों और अनिमित्ता को लेकर डीडीसी परतिवारानी ने अभी लंग समस्याओं का समधान करने का निर्देश दिया साथी डीडीसी ने जल्द ही पानी की समस्या से निजात मिल जाने का भरुसा दिलाया इसके अलावा डीडीसी ने मंद्रेगा और आंगनवाडी केंद्रका भी निरिक्षन किया मौके पर सनहुला के पर्खंड पर्योजना पदाधिकारी, मंद्रेगा के मुकेश कुमार, पर्खंड बाल विकास पर्योजना पदाधिकारी समय कई विभाग के कर्मचारी उपस्तित थे पर्खंड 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 नर्जल की कुछ समस्या बताई गया है उसके लिए पी एक इंस्ट्रक्शन दिया है इस पर कारवाई करेंगे रिजॉल करें राष्टी हाई स्कूल सनोखर हाठ में स्कूल प्रवंदन समिती और प्रधानाचारी की अद्धक्षता में स्कूल के अंतरगत आने वाले किरसी योग भूमी और तालाब की भोली लगाई गई जिसमें बिजई कुमार यादब को 83 हजजार रुपे में तीन साल के लिए भूमी और तालाब के लिए अधिक्रित किया गया मौके पर तेलंदा पंचायद के सिब कुमार सा सनोकर पंचायद के संदे कुमार सिंग और जस्वन सिंग के अलावा विनोत सिंग समेत काफी शंख्या में ग्रामिन उपस्तित थे जिसमें डाक बोलने वालों में चार लोग थे विजय कुमार यादव गाजेंदर कुमार यादव गुटू मंदल अरून साह और एक्षो था चार आदमी थे और उसमें से सबसी अधिक विजय कुमार यादव जी जो है 83,000 तक डाक बोले और उनके नाम से उन्होंने चेक भी स्वास्त सुविधाओं को सुद्रीड करने एवं चिकित्सिय उपचार को बहतर करने के उद्देश से छेत्रिय उपनिदेशक डाक्टर अजै कुमार सिंग ने बाका के धोरिया समुदाइक स्वास्त केंदर का ओचक निरक्षन किया इस दोरान आडिडी ने उपलब्द संसादनों एवं स्वास्त सुविधाओं का जाईजा लेकर चिकित्सिय सुविधाओं को सुद्रीड एवं बहतर करने का निर्देश दिया जिसे मरीजों को चिकित्सिय उपचार के लिए उचित्सुविधा मुहया कराया जा सके वहीं ओचक निरिक्षन के करम में उपनिदेशक ने अस्पताल में उपलब्द संसादनों विविन्न वाड और अन्य स्वास्त वैवस्थाओं की जानकारी लेने के साथ अस्पताल में कारे कर रहे चिकित्सकों, स्वास्त कर्मियों और सफाई कर्मियों की इस्तिती की भी जानकारी ली इधर उपनिदेशक ने कर्मियों को देखकर सक्त लाजे में कहा की चिकित्सकों की अनुपस्तिती और कारे में लापरवाही बरदास्त नहीं की जाएगी साथी छत्रिय उपनिदेशक अजय कुमार सिंग ने अस्पताल की नियमित साप सफाई एवं ब्याक्तिकत स्वक्षता पर विशेज ध्यान देने का निर्देश दिया मौके पर दोरिया चिकित्सा परभारी, एस एस दास, डॉक्टर दीपक कुमार, डॉक्टर अफ्ताक और प्रवंदक श्यामकिशोर मौजूद थे प्रपेति प्रखंड के रिफातपूर सिमानपूर पंचायत पहुंचे एश्डियम मदुकांत ने सरकार द्वारा चलाई जा रहे योजनाओं की जाच की इस दोरान एश्डियम ने वाड संक्या दो, साथ और आठ में नलजल योजना और जन्वितन परनाली दुकान की जाच करने के बाद वेवस्था को ठीक बताया जबकि उन्होंने मन्रेगा में कारे कर रहे मजदूरों के घर की जाच की जिसमें उन्हें कुछ अनिमित्ता देखने को मिला एश्डियम ने काया कि अनिमित्ता की जाच कर प्यारस और दोस्यों के उपर कड़ी कारवाई भी की जाएगी उनका घर हम देखने आये थे वो अभी भी मजदूर है ये मेरो को शंका ही लग रहा है